ये छात्रों नमस्कार। NCERT गणित कक्षा दसवीं में आपका स्वागत है। हम लोग प्रश्नावली पाँच दशमलव तीन का प्रश्न क्रमांक एक कर रहे हैं, जिसमें हम लोग दूसरा प्रश्न अब करेंगे और इसमें हमें एक श्रेणी दी गई है और बारह पदों तक का योगफल ज्ञात करना है। तो सबसे पहले तो हम वही लिखेंगे जो हमें श्रेणी दी गई है। तो ये हमें समांतर एक श्रेणी दी गई है और जिसका हम प्रथम पद और सार्वंतर निकालेंगे। तो सबसे पहले हम प्रथम पद निकाल लेते हैं, जो कि होता है पहले नंबर का पद। तो प्रथम पद a बराबर माइनस सैंतीस, ये प्रथम पद है। अब हम सार्व अंतर निकालेंगे, तो चलिए सार्व अंतर निकाल लेते हैं। सार्व अंतर होता है d बराबर, इसे हम d से डिनोट करते हैं और इसका मतलब दूसरे नंबर के पद में से पहले नंबर का पद घटाना। दूसरे नंबर का पद है माइनस तैंतीस और घटाना है आपको माइनस सैंतीस। तो चलिए घटा देते हैं। तो माइनस तैंतीस ज्यों का त्यों और माइनस माइनस हो जाएगा प्लस और ये सैंतीस, तो सैंतीस प्लस का है और माइनस का तैंतीस है, तो प्लस का जो है चार ज़्यादा है। तो ये हमारा सार्वंतर है और प्रथम पद भी हम निकाल चुके हैं जो कि है माइनस सैंतीस और सार्वंतर चार। तो इसके बाद हमें बारह पदों तक का योग चाहिए, इसलिए n का मान हमें बारह दिया गया है, तो आप यहाँ पर लिखेंगे n बराबर बारह। तो इसके बाद हम एस एन चूंकि फॉर्मूला होता है उसको लिखेंगे सबसे पहले। चूंकि एस एन का फॉर्मूला होता है एस एन बराबर एन बटे दो two A plus N minus one into D, ये होता है एस एन का फॉर्मूला। अब यहाँ पर हमें चूंकि एन बारह ज्ञात करना है, यानी बारह पदों तक का योगफल, तो इसलिए आप इसलिए का चिन्ह लगा के एन की जगह पर बारह लिखेंगे, यानी बारह पदों तक का योगफल। तो एन की जगह पर फिर से आप बारह लिखेंगे बटे दो और यहाँ पर टू और ए का मान आप ऊपर से देख सकते हैं माइनस सैंतीस है, तो यहाँ पर आप लिखोगे इंटू माइनस सैंतीस, ये प्लस लगा है तो प्लस, और n की जगह पर आप लिखोगे बारह माइनस एक और d का मान यहाँ से रखोगे जो कि है चार, ब्रैकेट को बंद करोगे। तो ये सब आपको देख के ही लिखना है, a का मान, d का मान और n का मान जितना दिया गया है सिर्फ फॉर्मूला में रखना बस है। इसके बाद यहाँ पर हम छः आ जाएगा, दो ही छः बारह, तो छः। अब माइनस लगा है तो माइनस तो रहेगा क्योंकि यहाँ पर प्लस है और प्लस माइनस असमान चिन्ह है, इसलिए माइनस आ जाएगा। आप सैंतीस का गुणा दो में करेगा तो ये चौहत्तर आ जाएगा और यहाँ पर हम प्लस बारह में से एक जाएगा तो बचेगा ग्यारह गुणित चार। तो इस तरीके से। अब हम इसका गुणा कर लेते हैं। सबसे पहले माइनस चौहत्तर, ग्यारह चौके चवालीस और ये जो है चौहत्तर में से चवालीस घटा लेते माइनस का तीस आ जाएगा तो छः माइनस तीस। अब हम गुणा करेंगे तो ये आ जाएगा यहाँ पर माइनस और छः तिया अठारह यानी एक सौ अस्सी, तो माइनस का एक सौ अस्सी आ जाएगा। तो अतः जो हमारी श्रेणी दी गई थी जो थी यहाँ पर माइनस सैंतीस, माइनस तैंतीस, माइनस और बारह पदों तक का योगफल उनका है माइनस एक सौ अस्सी। तो आप इसको नोट भी कर सकते हैं और इसके बाद हम लोग सेकंड क्वेश्चन करेंगे। ये प्रथम स्क्रीनशॉट है और ये द्वितीय, और इसके बाद आप आगे लिख सकते हैं। चलिए तीसरा क्वेश्चन लिख लेते हैं। तो तीसरा क्वेश्चन है जीरो दशमलव छः, एक दशमलव सात, दो दशमलव आठ और सौ पदों तक का योगफल। तो सबसे पहले जो हमें समांतर श्रेणी दी हुई है उसी को लिख लेते हैं। तो ये समांतर श्रेणी है और इसमें हमें प्रथम पद जो है उसको निकाल लेना है और सार्वंतर जो है उसको निकाल लेना है। तो सबसे पहले प्रथम पद निकाल लेते हैं। प्रथम पद को ए से दर्शाते हैं और ए बराबर है जीरो दशमलव छः। अब हम सार्वंतर भी निकाल लेते हैं। तो ये सार्वंतर डी बराबर दूसरे नंबर के पद में से पहले नंबर का पद घटाना है यानी एक दशमलव सात माइनस जीरो दशमलव छः। तो चलिए घटा लेते हैं। इसको रफ में घटाएंगे एक दशमलव सात और जीरो दशमलव छः। ध्यान रखना है दशमलव नीचे दशमलव ही होना चाहिए, दशमलव के नीचे दशमलव। अब घटा लेते हैं तो सात में से छः जाएगा तो बचेगा एक, दशमलव ज्यों का त्यों, और एक में से जीरो जाएगा तो एक ही बचेगा। तो सार्वंतर आपका आ जाता है एक दशमलव एक। तो ये तो था प्रथम पद और सार्वंतर। अब यहाँ पर सौ पदों तक का योगफल चाहिए, इसलिए n का मान आपको सौ दिया गया है। चलिए, चूंकि फॉर्मूला होता है एस एन बराबर योगफल का, तो चूंकि एस एन बराबर होता है एन बटे दो two A plus N minus one into D, ये फॉर्मूला होता है। अब यहाँ पर आपको इसलिए सौ पदों तक का योगफल चाहिए तो एस हंड्रेड कर दीजिए और एन की जगह जहाँ जहाँ एन है वहाँ वहाँ हंड्रेड लगा दीजिए। तो यहाँ पर हंड्रेड बटे दो, दो गुणित ए का मान ऊपर से देख लीजिए कितना है जीरो दशमलव छः प्लस एन माइनस वन यानी कि हंड्रेड माइनस वन, और ये जो है डी इसका मान है वन पॉइंट वन, तो यहाँ पर एक दशमलव एक आप लिखेंगे। इसके बाद आगे सॉल्व करेंगे तो ये बन जाएगा पचास और ये छः दूनी बारह, तो और एक अंक बाद दशमलव। पहले आप संख्या का गुणा संख्या में करेंगे तो छः दूनी बारह है, एक अंक बाद दशमलव लगा था तो एक अंक बाद दशमलव वापस से लगा देंगे और प्लस सौ में से एक जाएगा तो कितना आएगा, तो आंसर है निन्यानवे आ जाएगा और एक दशमलव एक ये ज्यों का त्यों और ये इस तरीके से ब्रैकेट बंद।
पचास और यहाँ पर एक दशमलव दो और जब निन्यानवे का गुणा ग्यारह में करेंगे तो ये देख लेते हैं कितना आएगा। तो जब हम निन्यानवे गुणित ग्यारह करते हैं तो हमें मिलता है एक हज़ार नवासी। लेकिन एक अंक बाद दशमलव था, इसलिए हम एक अंक बाद यहाँ पर दशमलव लगा देते हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं तो पचास और ये जो है इसको हम जोड़ लेते हैं। तो चलिए जोड़ लेते हैं। तो ये आ जाएगा एक सौ दस दशमलव एक। अब हम पाँच का गुणा करेंगे। सबसे पहले जीरो हम यहाँ पर लगा देते हैं, फिर पाँच एकम पाँच, पाँच शून्यम शून्य, पाँच एकम पाँच, पाँच एकम पाँच, और एक अंक बाद दशमलव था तो वापस से एक अंक बाद दशमलव लगा देते हैं। तो ये तो था योगफल एस हंड्रेड। तो ये है दशमलव के बाद जीरो का मतलब नहीं बनता, इसलिए हम इसको ऐसा भी लिख सकते हैं पचपन जीरो पाँच, ये आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से हम तीसरा क्वेश्चन भी सॉल्व कर सकते हैं और इसके बाद हम लोग चौथा क्वेश्चन करेंगे। तो ये है चौथा क्वेश्चन और इसमें हमें एक श्रेणी दी गई है और ग्यारह पदों तक का योगफल ज्ञात करना है। तो सबसे पहले हम लिखेंगे दी गई श्रेणी, जो कि समांतर श्रेणी है एक। यह एक समांतर श्रेणी है। अब इसमें जो पहला पद है निकाल लेते हैं और जो सार्वंतर है उसे भी निकाल लेते हैं, यानी प्रथम पद और सार्वंतर निकालेंगे। तो प्रथम पद तो वही कहलाता है जो सबसे पहले लिखा हो, तो हम यहाँ पर लिख लेते हैं प्रथम पद ए बराबर एक बटे पंद्रह। इसके बाद हम सार्वंतर निकाल लेते हैं, तो सार्वंतर लिखेंगे और सार्वंतर डी बराबर होगा दूसरे नंबर के पद में से पहले नंबर का पद घटाना, यानी कि एक बटे बारह माइनस एक बटे पंद्रह। तो अब इसका एलसीएम लेना पड़ेगा, तो चलिए एलसीएम ले लेते हैं। तो दोनों की दुनिया जो है एलसीएम, इसको हम अलग से ले लेते हैं और रफ में इसको समझते हैं। तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं बारह, यहाँ पर लिख लेते हैं पंद्रह, ती चौके बारह, ती पाँचे पंद्रह, चार एकम चार, एक से चला जाएगा और पाँच ज्यों का त्यों, फिर पाँच एकम पाँच, तो दोनों एक एक हो जाएंगे। तो यहाँ पर पंचों के बीस दिया साठ, तो साठ एलसीएम आ रहा है। तो यहाँ पर आप साठ लिख दीजिए। तो बारह चौके बारह चौके अड़तालीस, बारह पंचे साठ, तो पाँच आया। तो कितनी बार गया? पाँच बार। पाँच का गुणा ऊपर वाली संख्या में करेंगे, जितनी बार भाग जाएगा तो जो संख्या आएगी उसका गुणा ऊपर वाली संख्या। तो बारह पंचे साठ, पाँच बार गया, पाँच एकम पाँच। एलसीएम तो मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ। पंद्रह चौके साठ कितने बार गया है? तो आंसर है चार बार गया, चार एकम चार। तो ये फाइनली जाके पाँच में से चार जाएगा तो एक बचेगा और बटे में ये साठ ज्यों का त्यों, तो सार्वंतर है एक बटे साठ।
अब हमें ए और डी दोनों मिल चुके हैं और यहाँ पर 11 पदों तक का योगफल चाहिए, इसलिए एन बराबर 11 भी दिया गया है, तो एन बराबर 11 दिया गया है। तो यहाँ पर आपको लिखना है चूंकि एस एन बराबर जो फॉर्मूला होता है वो होता है एन बटे दो two A plus N minus one into D, ये फॉर्मूला होता है। लेकिन एस इलेवन यानी कि ग्यारह पदों तक का योगफल चाहिए, इसलिए एस इलेवन बराबर इलेवन बाई टू ग्यारह बटे दो, दो गुणित ए का मान आप ऊपर देख सकते हैं एक बटे पंद्रह, तो आप यहाँ पर रख दीजिए एक बटे पंद्रह प्लस एन माइनस वन यानी ग्यारह माइनस एक और डी का मान आपको एक बटे साठ दिया गया है, तो आप यहाँ पर रखेंगे गुणित एक बटे साठ। आप चाहें तो ब्रैकेट भी लगा सकते हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं तो एस इलेवन बराबर ग्यारह बटे दो और दो एकम दो बटे पंद्रह आ जाएगा ये, प्लस यहाँ पर ग्यारह में से एक जाएगा तो बचेगा दस और दस बटे साठ ये हो जाएगा। अब इसको हम कैंसिल कर देते हैं तो जीरो और जीरो कैंसिल हो जाएगा तो बचेगा एक बटे छः। तो चलिए सबसे पहले कैंसिल ही कर देते हैं। तो ग्यारह बटे दो इसको ज्यों का त्यों लिखा, दो बटे पंद्रह इसको भी ज्यों का त्यों लिखा और जीरो जीरो कैंसिल तो आ गया एक बटे छः। अब इसका एलसीएम ले लेते हैं तो एस इलेवन बराबर ग्यारह बटे दो, यहाँ पर पंद्रह और छः का एलसीएम ले लेते हैं तो तीस आ जाएगा। आप एलसीएम निकालना जानते हैं और तो पंद्रह दूनी तीस होता है और छः पंचे तीस होता है, तो दोनों जो है पंद्रह की टेबल में भी तीस आता है और छः की टेबल में भी तीस आता है। पंद्रह दूनी तीस कितने बार गया? आंसर है दो बार गया। पंद्रह दूनी तीस दो बार गया, दो का गुणा दो में करोगे तो दो दूनी चार प्लस छः पंचे तीस कितनी बार गया? तो आंसर है पाँच बार गया। पाँच का गुणा एक में करोगे तो पाँच एकम पाँच। तो यहाँ पर ग्यारह बटे दो, पाँच और चार हो जाएगा नौ बटे तीस। तो यहाँ पर और आगे बढ़ेंगे ग्यारह ही नौ, आप इसको यहाँ से कैंसिल नहीं कर रहे हैं इसलिए डायरेक्ट आएगा निन्यानवे बटे तीस दूनी साठ। तो अब आप इसको कैंसिल कर सकते हैं तीन से, तो यहाँ पर तीन तिरका नौ और तीन तिरका नौ और नीचे आएगा तीन दूनी छः, तो तैंतीस बटे बीस जो है वो आपका आंसर आ जाएगा। इस तरीके से आप इसको भी सॉल्व कर सकते हैं, बड़ा ही सिंपल है। तो आप इसको नोट भी कर सकते हैं। और ये पहला शॉट, ये दूसरा शॉट हो जाएगा और ये तीसरा शॉट। तो सबसे पहले आप एक बार सीख लीजिए और इसको एक बार अपने कॉपी में करके देखिए और मेहनत करते रहिए ताकि आप सफलता को प्राप्त हो सकें। Thank you.